हाय दोस्त, नमस्ते। अगेन मैं डिस्कस कर रहा हूँ आज Quadratic Equation, जिसको हम द्विघात समीकरण कहते हैं। आज इंट्रोडक्शन मैं पहले के क्लास में ऑलरेडी डिस्कस कर रहा हूँ। कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं अभी आपको ले रहा हूँ और Quadratic Equation से अप्रॉक्स में मैं 15 से 20 लेक्चर लूँगा और आपको बता रहा हूँ Quadratic Equation का जो प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन सब है वो भी मैं डिस्कस करूँगा। और जो आपका <coughs> सॉरी पार्थ कैरियर क्लासेज है, पार्थ कैरियर क्लासेज जो है उस पर आपको सेशन बाय सेशन बाय या सीक्वेंस सीक्वेंस बाय आपको आपको वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा और आप लोग उस पर सारा वीडियो वीडियो देख सकते हैं। और जो भी डाउट होगा आप लोग को seven zero six four two six seven five seven zero ये पार्थ करियर क्लासेस का व्हाट्सएप नंबर है। और आप लोग भी ऑल ओवर इंडिया से जो भी विद्यार्थी चाहे पार्थ करियर क्लासेस पे उस पे आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं। इस इस पे व्हाट्सएप नंबर पे आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं और इस पे मैसेज करिएगा, जो भी डाउट होगा मैं आपको सॉल्व करने का कोशिश करूँगा। सॉरी सॉरी तो एक क्वेश्चन है, आपको बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Two x square minus nine x plus ten equal to zero का मूल गुणनखंड विधि द्वारा ज्ञात करें, जबकि x एक प्रकृत संख्या और x एक परिमेय संख्या है। प्रकृत संख्या one two three four dot dot n, इसको प्रकृत परिमेय संख्या, परिमेय परिमेय संख्या किसको कहते हैं? जिसको आप पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं उसको परिमेय संख्या कहते हैं। ये आप लोग जानते ही होइएगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। <clears throat> तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Solution two x square minus nine x plus ten equal to zero. Factor method या गुणनखंड मेथड के द्वारा जो सॉल्व करने का प्रोसेस है आप लोग जानते होइएगा। पहले इस दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ten into two equal to twenty, जो आया उसको एलसीएम करेंगे तो हो गया two ten two five, twenty equal to two into two into five, ये हुआ twenty equal to two into two into five. अब देखिए यहाँ करना क्या है, टू एक्स स्क्वायर जोड़ने या घटाने से अपना जो वैल्यू आए नाइन माइनस नाइन आए। और देखो टेन और ट्वेंटी, टेन और टू को जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस में ट्वेंटी आता है। तो आपको बता रहे हैं इसको क्या आप ऐसे लिख सकते हैं, मान के चलो minus five x minus four x, समझे, और plus ten equal to zero, ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद बताओ, क्योंकि इस दोनों को जोड़ते हैं five x minus four x को अगर आप जोड़ते हैं तो माइनस नाइन एक्स आता है, और इस दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस ट्वेंटी आता है। तो अभी हम आपको ये बताने का कोशिश कर रहे हैं। चलिए इसको आप कॉमन लेते हैं। कॉमन लेने का देखो सबसे बड़ी बात है, आपको कॉमन कैसे लिया जाता है, जैसे two into x into x है और इधर फाइव इंटू एक्स है। कॉमन किस में, इसमें एक्स और इसमें एक्स कॉमन है, तो बस हम यहाँ एक्स कॉमन लेते हैं। तो यहाँ टू एक्स माइनस फाइव, इधर देखो इस दोनों में कॉमन कैसे लेते हैं, फोर का एलसीएम करते हैं, four two two, four equal to two into two. इसके बाद बता रहा हूँ टेन का एलसीएम करते हैं, two equal to five, ten equal to two into five, दोनों में कॉमन क्या है, टू, दोनों में कॉमन टू है, तो हम यहाँ टू कॉमन लेते हैं, टू कॉमन ले लिए। इसके बाद बताता हूँ यहाँ two x minus five equal to zero हुआ। इसके बाद देखो ये, ये दोनों सेम है, तो इस दोनों को हम फिर अगेन कॉमन ले देते हैं, टू एक्स माइनस फाइव, समझे, again x minus two equal to zero हो गया, two x minus five x minus two equal to zero, इस दोनों को हम कॉमन लेते हैं। इसके बाद आप बता रहे हैं देखो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा, ये इक्वल टू ज़ीरो और ये इक्वल टू ज़ीरो, देन देखो two x minus five equal to zero और x minus two equal to zero, तो two x equal to five, x equal to five by two हो गया। इधर x minus two equal to zero, x equal to two हो गया। आपके पास <coughs> सॉरी एक्स का वैल्यू दो गो आ गया है, एगो क्या आया फाइव बाई टू, एगो टू आ गया है। तो प्राकृत जो बाई पी बाई क्यू के फॉर्म में आया और प्राकृत संख्या परिमेय संख्या, एक चीज़ और देखो भाई, परिमेय संख्या।
इसको टू को टू बाई वन लिख सकते हैं, इसका वैल्यू टू ए आएगा। थ्री को थ्री बाई वन लिख सकते हैं। तो देखो इसमें क्वेश्चन क्या आ गया, क्वेश्चन जो आपको बता रहे हैं आगे, ये जो भी ये है आपको मेरे भाई, ये एक रफ है आर, जिसको आप समझने के लिए लिख सकते हैं, समझने के लिए लिख सकते हैं, समझने के लिए इसको लिख सकते हैं। दूसरा चीज़ हम आपको बता रहे हैं, <coughs> सॉरी, पहला का एक प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या टू होगा, और दूसरा बता रहा हूँ x एक परिमेय संख्या बता रहा हूँ five by two and two दोनों परिमेय संख्या होगा। आप लोग देख लीजिए अच्छे से, और इसको आप लोग देखने के बाद उतार लीजिए। आप लोग को कोई सा भी दिक्कत होगा तो मेरा व्हाट्सएप नंबर क्या है, seven zero six four two six seven five seven zero. और तो दोस्त अगेन मैं दूसरा ये क्वेश्चन आपको डिस्कस कर रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर टू, ये root two x square plus seven x plus five root two equal to zero का हल गुणनखंड विधि द्वारा सॉल्व करें। देखो इस तरह के Quadratic Equation में मेन कंसेप्ट जो यही होता है, solution root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. First step होता है स्टेप वन, इस दोनों को मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई इस दोनों को आपको मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ रफ, तो root two into five root two equal to क्या होगा, five into two equal to ten हो जाएगा। ये हो गया। इसके बाद बता रहा हूँ टेन का LCM two five, ten equal to two five, ये आपको एलसीएम हो गया। इसके बाद हम आपको ये बता रहा हूँ, इस दोनों में आप ये चीज़ हमको ये बताओ तो भाई, सेवन करना है, ये प्लस है ये प्लस है, तो आपको वैल्यू क्या आया है, प्लस टेन आया है। जब प्लस टेन वैल्यू आएगा तो इस क्वेश्चन को जो हम सॉल्व करेंगे वो ऐसे करेंगे। देखो यहाँ root two x square plus five x plus two x plus five root two equal to zero, root two x square plus five x plus two x plus five root two equal to zero आएगा। उसके बाद आप ये देखो, इस दोनों में कॉमन लेते हैं। इसको कॉमन कैसे लोगे, देखो root two x into x लिखा हुआ है और फाइव इंटू एक्स है, इसमें कॉमन क्या बस ले सकते हो, एक्स ले सकते हो। तो एक्स कॉमन लिए तो यहाँ हो गया root two x plus five plus, इसमें आपको क्या होगा, सेम इस तरह का करना है। तो यहाँ अगर हम रूट टू कॉमन ले लेते हैं, मान के चलो रूट टू कॉमन ले लेते हैं, तो रूट टू कॉमन ले लेंगे तो यहाँ रूट टू एक्स लिख सकते हैं प्लस फाइव, क्योंकि बता रहे हैं root two multiply root two equal to two है और एक्स ऑलरेडी है तो ये टू एक्स हो जाएगा। आपको दिख रहा है, इसको देखो अब ये दोनों सेम हुआ तो इस दोनों को कॉमन ले लेते हैं। कॉमन ले लिए, क्या लिए, root two x plus five, इसके बाद एक्स प्लस रूट टू ये ले लिए equal to zero, equal to zero हो गया। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप है इस दोनों इक्वल टू जीरो, इसके इक्वल टू जीरो। तो अब हम बता रहे हैं root two x plus five equal to zero और x plus root two equal to zero, ये हो गया। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं root two x plus five equal to zero, root two x equal to minus five, x equal to minus five upon root two. इसको नीचे ऊपर से रूट टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इसे कुछ चेंज नहीं होगा, five root two upon two, एक वैल्यू ये हो गया। और यहाँ x equal to minus root two हुआ। तो जो आपका x का value five root two upon two, x equal to minus root two, इस तरह का आपका ये क्वेश्चन हुआ। चलिए अब मैं क्वेश्चन जो डिस्कस कर रहा हूँ आपको ये क्वेश्चन दिया गया है, दिए गए समीकरण को हल करें। इस तरह का जो क्वेश्चन दिया रहेगा आपको, इस तरह का जो क्वेश्चन दिया रहेगा, इसको तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए इस तरह के जो क्वेश्चन होगा आपको बता रहे हैं, जैसे है two x minus one upon x plus three है, एक्स प्लस थ्री है, और यहाँ, यहाँ क्या है x plus three upon two x minus one है। तो क्या है इसका रिवर्स है, रिवर्स है, इसका रिवर्स है मीन्स उल्टा, उल्टा, उल्टा है, उल्टा है। तो इस तरह के क्वेश्चन को मान के चलो हम आपको बता रहे हैं one upon sorry two by five को अगर y मानते हैं तो फाइव बाई टू को वन अपॉन वाई कर सकते हैं, क्योंकि इसका रिवर्स हो जाएगा, रिवर्स मीन्स उल, उल्टा हो गया। इस तरह के क्वेश्चन को, और ये है Quadratic Equation जिसको हम द्विघात समीकरण कहते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को देखिए, देखने से लगेगा थोड़ा बड़ा है, जब आप लोग प्रैक्टिस करिएगा अगेन एंड अगेन तो एग्जाम में आप लोग को क्लिक कर जाएगा, नहीं इस प्रोसेस से नहीं उस प्रोसेस से बनाना, इस तरह से आप लोग सोचिएगा। तो हम आपको ये दिखा रहे हैं। तो अभी आप क्या करिएगा, सॉल्यूशन माना कि two x minus one upon x plus three equal to हम वाई मान लेते हैं, तब, तब क्या होगा, two into y minus three into one upon y हो जाएगा, इसका रिवर्स है, और इक्वल टू फाइव हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग को समझ में आया, कोई डाउट है तो आप लोग हमको बोल सकते हैं। दूसरा हम आपको बता रहे हैं, दूसरा हो गया, इसको आप करते हैं two y square minus three equal to five upon y, तो इक्वल टू हो गया two y square minus three equal to five y. तो इसको ऐसे कर सकते हैं two y square minus five y minus three equal to zero. ये आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक, यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो देखो इस तरह के क्वेश्चन को देखो क्या करना है, सबसे पहले इसको और इसको देखो, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होगा उसको और जो कांस्टेंट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद उसका एलसीएम निकालेंगे और जो बीच वाला एक्स, एक्स ये वाई या एक्स वाला जो है आपको कोफिशिएंट उसको जोड़ या घटाव करने से इसका जो वैल्यू आए ये आए। इस तरह के क्वेश्चन में ये करना है। तो सबसे पहले देखो यहाँ हम रफ लिखते हैं, R O U G H rough.
तो दो और तीन को गुना करेंगे, टू गुने थ्री इक्वल टू सिक्स हुआ, सिक्स का एलसीएम करते हैं थ्री और three into one six equal to two into three into one. यहाँ तक समझ में आप लोग को लगता है आ गया होगा, अगर नहीं आया होगा तो जब वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा तो मैं आप लोग को हेल्प करूँगा। और दूसरा, अगर आप लोग पार्थ कैरियर क्लासेस से जुड़ना चाहते हैं, Parth career, Parth career classes, Parth career classes से जुड़ना चाहते हैं, जो व्हाट्सएप नंबर है seven zero six four two six seven five seven zero, उस पर आप लोग जुड़ के और दूसरे इस, इस पे जुड़िएगा तो आपको बता रहे हैं, उस पर आपको लाइव क्लास भी होगा और लाइव क्लास का सारा अपडेट हो जाता है, इतने से इतने बजे लाइव क्लास है तो आप लोग लाइव क्लास में जुड़ जाइएगा और जो भी डाउट हो वन टू वन हम लोग क्लियर करने का कोशिश करेंगे। चलिए, तो यहाँ अब आप अब आते हैं, तो ये हो गया two y square minus two y square minus, इसके बाद क्या करेंगे ये आपको बताते हैं, minus six y plus y minus three equal to zero कर सकते हैं। <coughs> सॉरी, इसको देखो क्या होगा, सिक्स वाई प्लस वाई क्या हुआ, minus five y, six y plus y equal to minus five y हुआ। तो हम आपको दिखा रहे हैं। इसके बाद इसको कॉमन लेते हैं, टू वाई कॉमन ले लिए, वाई माइनस थ्री हो गया, प्लस यहाँ वन कॉमन लेते हैं, y minus three equal to zero. इस तरह से यहाँ तक आप लोग समझ में आ गए होंगे। और ये दोनों सेम है तो इस दोनों को फिर अगेन हम कॉमन ले लेते हैं, y minus three into two y plus one equal to zero हो गया। अब बताइए इस ये इक्वल टू ज़ीरो और ये इक्वल टू ज़ीरो हो जाते हैं Quadratic Equation में, तब y minus three equal to zero और two y plus one equal to zero, तो y इक्वल टू थ्री और two y equal to minus one, y equal to minus one upon two. तो आपके पास वैल्यू कितना आया, y इक्वल टू थ्री और y equal to minus one upon two. तो देखो हम अब आते हैं, क्या माने हैं, क्या माने हैं पहले, क्या माने हैं पहले, पहले ये माने हैं क्या, two x minus one upon x plus three equal to y. ये आप पहले माने हैं, कहाँ माने हैं, यहाँ से यहाँ माने हुए हैं, दिख रहा होगा आप लोग को अच्छे से नहीं। और देखो, और इसके y का वैल्यू क्या है, two x minus one upon x plus three equal to, हम y का वैल्यू थ्री मान के चलते हैं।
अब two x minus one upon x plus three equal to three हो गया। Two x minus one equal to three into x plus three equal to two x minus one equal to three x plus nine. तो हो गया two x minus three x equal to nine plus one equal to हो गया minus x equal to ten, x equal to minus ten. एक जो वैल्यू हुआ आपको बता रहा हूँ x equal to minus ten जो पहला वैल्यू हुआ। अब हम दूसरे क्वेश्चन को फिर अगेन देखते हैं, पुनः पुनः क्या आप लोग के पास वैल्यू है two x minus one equal to x plus three. देखो एक बार हम y इक्वल टू थ्री पे किए हैं, दूसरा value y equal to minus one upon two है, यहाँ माइनस वन अपॉन टू पे निकालते हैं तो हो गया two x minus one upon x plus three equal to equal to minus one upon two. तो टू से मल्टीप्लाई करते हैं, two x minus one equal to minus one into x plus three ये दिया हुआ है। अब ये करते हैं four x minus two equal to minus x minus three, इसको हम बताते हैं फोर एक्स इधर आएगा तो plus x minus three plus two, ये हो गया five x equal to minus one, x equal to minus one upon one upon five, x equal to हो गया माइनस वन अपॉन फाइव। एक वैल्यू आया आपको x equal to minus ten और एक दूसरा value x equal to minus one upon five. तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। फिर हम अगेन अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब मैं क्वेश्चन जो डिस्कस कर रहा हूँ आपको ये दी, क्वेश्चन दिया गया है, दिए गए समीकरण को हल करें। इस तरह का जो क्वेश्चन दिया रहेगा आपको, इस तरह का जो क्वेश्चन दिया रहेगा, इसको तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए इस तरह के जो क्वेश्चन होगा आपको बता रहे हैं, जैसे है two x minus one upon x plus three है, एक्स प्लस थ्री है, और यहाँ, यहाँ क्या है x plus three upon two x minus one है। तो क्या है इसका रिवर्स है, रिवर्स है, इसका रिवर्स है मीन्स उल्टा, उल्टा, उल्टा है, उल्टा है। तो इस तरह के क्वेश्चन को मान के चलो हम आपको बता रहे हैं one upon sorry two by five को अगर y मानते हैं तो फाइव बाई टू को वन अपॉन वाई कर सकते हैं, क्योंकि इसका रिवर्स हो जाएगा, रिवर्स मीन्स उल, उल्टा हो गया। इस तरह के क्वेश्चन को, और ये है Quadratic Equation जिसको हम द्विघात समीकरण कहते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को देखिए, देखने से लगेगा थोड़ा बड़ा है, जब आप लोग प्रैक्टिस करिएगा अगेन एंड अगेन तो एग्जाम में आप लोग को क्लिक कर जाएगा, नहीं इस प्रोसेस से नहीं उस प्रोसेस से बनाना, इस तरह से आप लोग सोचिएगा। तो हम आपको ये दिखा रहे हैं।
तो अभी आप क्या करिएगा, सॉल्यूशन माना कि two x minus one upon x plus three equal to हम वाई मान लेते हैं, तब, तब क्या होगा, two into y minus three into one upon y हो जाएगा, इसका रिवर्स है, और इक्वल टू फाइव हो जाएगा। यहाँ तक आप लोग को समझ में आया, कोई डाउट है तो आप लोग हमको बोल सकते हैं। दूसरा हम आपको बता रहे हैं, दूसरा हो गया, इसको आप करते हैं two y square minus three equal to five upon y, तो इक्वल टू हो गया two y square minus three equal to five y. तो इसको ऐसे कर सकते हैं two y square minus five y minus three equal to zero. ये आपको समझ में आ गया होगा, यहाँ तक, यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो देखो इस तरह के क्वेश्चन को देखो क्या करना है, सबसे पहले इसको और इसको देखो, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होगा उसको और जो कांस्टेंट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद उसका एलसीएम निकालेंगे और जो बीच वाला एक्स, एक्स ये वाई या एक्स वाला जो है आपको कोफिशिएंट उसको जोड़ या घटाव करने से इसका जो वैल्यू आए ये आए। इस तरह के क्वेश्चन में ये करना है। तो सबसे पहले देखो यहाँ हम रफ लिखते हैं, R O U G H rough. तो दो और तीन को गुना करेंगे, टू गुने थ्री इक्वल टू सिक्स हुआ, सिक्स का एलसीएम करते हैं थ्री और three into one six equal to two into three into one. यहाँ तक समझ में आप लोग को लगता है आ गया होगा। अगर नहीं आया होगा तो जब वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा तो मैं आप लोग को हेल्प करूँगा। और दूसरा, अगर आप लोग पार्थ कैरियर क्लासेस से जुड़ना चाहते हैं, Parth career, Parth career classes, Parth career classes से जुड़ना चाहते हैं, जो व्हाट्सएप नंबर है seven zero six four two six seven five seven zero, उस पर आप लोग जुड़ के और दूसरे इस, इस पे जुड़िएगा तो आपको बता रहे हैं, उस पे आपको लाइव क्लास भी होगा और लाइव क्लास का सारा अपडेट हो जाता है, इतने से इतने बजे लाइव क्लास है तो आप लोग लाइव क्लास में जुड़ जाइएगा और जो भी डाउट हो वन टू वन हम लोग क्लियर करने का कोशिश करेंगे। चलिए तो यहाँ अब आप अब आते हैं, तो ये हो गया two y square minus two y square minus, इसके बाद क्या करेंगे ये आपको बताते हैं, minus six y plus y minus three equal to zero कर सकते हैं।
<coughs> सॉरी, इसको देखो क्या होगा, सिक्स वाई प्लस वाई क्या हुआ, minus five y, six y plus y equal to minus five y हुआ। तो हम आपको दिखा रहे हैं। इसके बाद इसको कॉमन लेते हैं, टू वाई कॉमन ले लिए, वाई माइनस थ्री हो गया, प्लस यहाँ वन कॉमन लेते हैं, y minus three equal to zero. इस तरह से यहाँ तक आप लोग समझ में आ गए होंगे। और ये दोनों सेम है तो इस दोनों को फिर अगेन हम कॉमन ले लेते हैं, y minus three into two y plus one equal to zero हो गया। अब बताइए इस ये इक्वल टू ज़ीरो और ये इक्वल टू ज़ीरो हो जाते हैं Quadratic Equation में, तब y minus three equal to zero और two y plus one equal to zero, तो y इक्वल टू थ्री और two y equal to minus one, y equal to minus one upon two. तो आपके पास वैल्यू कितना आया, y इक्वल टू थ्री और y equal to minus one upon two. तो देखो हम अब आते हैं, क्या माने हैं, क्या माने हैं पहले, क्या माने हैं पहले, पहले ये माने हैं क्या, two x minus one upon x plus three equal to y, ये आप पहले माने हैं, कहाँ माने हैं, यहाँ से यहाँ माने हुए हैं, दे-, दिख रहा होगा आप लोग को अच्छे से नहीं। और देखो, और इसके y का वैल्यू क्या है, two x minus one upon x plus three equal to, हम y का वैल्यू थ्री मान के चलते हैं। अब two x minus one upon x plus three equal to three हो गया, two x minus one equal to three into x plus three equal to two x minus one equal to three x plus nine. तो हो गया two x minus three x equal to nine plus one equal to हो गया minus x equal to ten, x equal to minus ten. एक जो वैल्यू हुआ आपको बता रहा हूँ x equal to minus ten, जो पहला वैल्यू हुआ। अब हम दूसरे क्वेश्चन को फिर अगेन देखते हैं, पुनः पुनः क्या आप लोग के पास वैल्यू है, two x minus one equal to x plus three. देखो एक बार हम y इक्वल टू थ्री पे किए हैं, दूसरा value y equal to minus one upon two है, यहाँ माइनस वन अपॉन टू पे निकालते हैं, तो हो गया two x minus one upon x plus three equal to equal to minus one upon two. तो टू से मल्टीप्लाई करते हैं, two x minus one equal to minus one into x plus three, ये दिया हुआ है। अब ये करते हैं four x minus two equal to minus x minus three, इसको हम बताते हैं फोर एक्स इधर आएगा तो plus x minus three plus two, ये हो गया five x equal to minus one, x equal to minus one upon one upon five, x equal to हो गया माइनस वन अपॉन फाइव। एक वैल्यू आया आपको x equal to minus ten और एक दूसरा value x equal to minus one upon five. तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। फिर हम अगेन अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए हाय दोस्त, अगेन मैं दूसरा क्वेश्चन जो डिस्कस कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। दिए गए समीकरण को x के लिए हल करें। क्या दिया गया है? दिए गए समीकरण को x के लिए हल करें। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप बता रहे हैं, ये क्वेश्चन है Quadratic Equation का, आप लोग जानते हैं। तो यहाँ सॉल्यूशन लिखते हैं। सॉल्यूशन माना कि सॉरी माना कि root x upon one minus x equal to y मान लेते हैं। Root x root x upon one minus x equal to y मान लेते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको करना क्या है मेरे भाई, आप देखिए इसको करिएगा और, और root one upon x equal to हो जाएगा वन अपॉन वाई, क्योंकि इसका रिवर्स है, इसका रिवर्स है तो y का रिवर्स क्या हो जाता है, वन अपॉन वाई हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम अब सॉल्व कर रहे हैं। तो हो जाएगा y plus one upon y equal to छः इक्वल टू टू, इसको एक स्टेप आगे कर लेते हैं, y plus one upon y equal to तेरह बाई सिक्स। इसको आपको नॉर्मल कैलकुलेशन है, समझ में आ जाएगा। Y square plus one upon y equal to thirteen by six. अब बताइए y square plus one sorry into six equal to thirteen y, ये हो सकता है six y square plus six equal to thirteen y, six y square minus thirteen y plus six equal to zero. यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम रफ की तरफ चलते हैं। यहाँ लास्ट जो पार्ट है इसको हम लिखते हैं R O U G H, rough. Rough इस दोनों को जब मल्टीप्लाई करिएगा, इसको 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 मल्टीप्लाई करिएगा तो छत्तीस हुआ, छत्तीस का एलसीएम करते हैं अट्ठारह टू नौ थ्री थ्री, यहाँ thirty six equal to two into two into three into three, और इसको अगेन एक स्टेप और कर लेते हैं इंटू वन।
ये हुआ। अब इसको जो है इम्पोर्टेंट स्टेप है सो आप देखिए, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं सिक्स वाई स्क्वायर और तीन ती, ये हो जाएगा तीन एकान तीन, तीन तिया नौ, नाइन और फोर, नौ और चार को जोड़ेंगे तो कितना होगा, तेरह हो सकता है। अगर दोनों साइन माइनस नौ माइनस फोर, माइनस नौ और माइनस फोर को जब जोड़िएगा तो माइनस आपका थर्टीन होगा। तो इसको हम लिख सकते हैं minus nine y minus four y plus six equal to zero. अब अगेन आइए, यहाँ six y square minus nine y minus four y plus six equal to zero है। तो इसको क्या ऐसे आप लोग लिख सकते हैं, कॉमन लेंगे थ्री वाई तो two y minus three y, sorry three, और यहाँ कॉमन ले लेते हैं हम आपको टू ले लेंगे तो two y minus three equal to zero हो जाएगा। तो अगेन देखिए ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, two y minus three, two y minus three, तो जब दोनों सेम है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं two y minus three common ले लेते हैं और इस दोनों को कॉमन ले लेंगे, three y minus two equal to zero, two y minus three और three y minus two equal to zero हो गया। तो इसको ऐसे देखिए, इस ये दोनों इक्वल टू, ये इक्वल टू ज़ीरो, ये इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। तो अब बताइए two y minus three equal to zero और three y minus two equal to zero, तो इसको हो जाएगा आपको again two y equal to three, y equal to three by two, ये हो गया। और आपको थोड़ा इस क्वेश्चन में दिक्कत ये हो गया होगा आपको, यहाँ से थोड़ी लाइनिंग हम सही से नहीं किए हैं, लाइनिंग हमको एक मिनट आपको थोड़ी दिक्कत हो जाएगी तो हम लाइनिंग ऐसे कर देते हैं, ये समझने के लिए अच्छा होगा, थोड़ा ज़्यादा ही कंजस्टेड हो गया था। तो अगेन हम इसको लिखते हैं two y minus three equal to zero और three y minus two equal to zero, two y equal to three, y equal to three by two और three y equal to two और y equal to two by three. आपका y का मतलब आंसर थ्री बाई टू और टू बाई थ्री आया है। तो पहले क्या माने थे, पहले पहले क्या माने थे, पहले क्या माने थे, ये माने थे root x upon one minus x equal to three by two. पहले ये माने थे root x upon one minus x equal to three by two, पहले माने थे ये, तो अपना इक्वल टू ये, सॉरी सॉरी सॉरी, पहले माने थे रूट एक्स अपॉन सॉरी, पहले क्या माने थे root x upon one minus x equal to आपको माने थे वाई। वाई का वैल्यू कितना आया है, वाई का वैल्यू आया है root x upon one minus x equal to three by two, ये आया है। और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं x upon one minus x equal to three by two का होल स्क्वायर, क्योंकि एक फार्मूला अगेन आप लोग लिख लीजिए, root n equal to root, मान लीजिए root x equal to n कोई होगा तो एक्स इक्वल टू एन का होल स्क्वायर हो जाएगा। इस तरह से अगर मान लीजिए कोई चीज़ रूट में है, रूट उस साइड जाएगा, मान लीजिए इस उस साइड आएगा तो इसका होल स्क्वायर हो जाता है। तो x upon one minus x equal to nine by four हो जाएगा। तो four x equal to nine minus nine x, four x plus nine x equal to nine, thirteen x equal to nine हो गया, x equal to nine by thirteen हो गया। एक तो ये आपको आंसर हुआ नाइन बाई थर्टीन, एक मिनट देखिए, एक नाइन बाई थर्टीन, एक x equal to nine by, हाँ एक x equal to nine by thirteen है। अगेन ये मा, माने क्या हुआ है, माने हैं x upon one minus x equal to three by two, sorry ये माने हुए हैं two by two by three माने हुए। इसके लिए अभी आप सॉल्व कर रहे हैं, इसके इस इस वैल्यू के लिए सॉल्व कर रहे हैं। तो इसको ऐसे सॉल्व करेंगे, x upon one minus x equal to two by three का होल स्क्वायर, तो हो गया x upon one minus x equal to four upon nine. तो ये हो गया आपको x, ये हो जाएगा nine x equal to four minus four x, तो आपको हो गया nine x plus four x equal to four, तो thirteen x equal to four, x equal to four by thirteen, x equal to four by thirteen. एक एक्स इक्वल टू आपको आ जाएगा नाइन बाई थर्टीन और x equal to four by thirteen. आप कहोगे कि सर डायरेक्ट डायरेक्ट आप सॉल्व कर दे, क्योंकि इसमें थोड़ी स्पीड इसलिए हम किए हैं क्योंकि सेम क्वेश्चन हम प्रीवियसली मेंशन किए हैं। अगर आप देखिए इस तरह, अगेन मैं आपको समराइज़ करता हूँ, यहाँ दिया हुआ दिए गए समीकरण को x के लिए हल करें, इस टाइप का क्वेश्चन है, रूट के अंदर में है। और रूट के अंदर में जो है, जो दूसरा है वो रिवर्स है इसका, इसका ये रिवर्स है, तो इसको हम वाई मान लिए तो इसका रिवर्स क्या होगा, वन अपॉन वाई मान लिए, तो इसको ये y plus one upon y equal to ये दिया हुआ, इसको नॉर्मली सॉल्व करते हैं, कुछ नहीं है, कैलकुलेशन है। तो आप फैक्टर मेथड के द्वारा अपने को y का वैल्यू थ्री बाई टू आता है, y का वैल्यू टू बाई थ्री आता है। तो अब क्या करें किए हैं सो बताते हैं। यहाँ ये जो है बता रहे हैं, ये, ये जो पहले माने हैं इसके जगह पे हम y का वैल्यू पुट किए हैं, y का वैल्यू। और आप जानते हैं कोई भी चीज़ रूट में जब रूट, रूट उस अपोजिट साइड में जाता है, उस साइड आएगा तो बताते हैं वो स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से वो इस, ये वाला है स्क्वायर में कन्वर्ट हुआ, इससे हमको x का वैल्यू आया। अगेन जो y का दूसरा वैल्यू आया टू बाई थ्री, उससे y का जो दूसरा वैल्यू आया टू बाई थ्री, इससे हम again for x equal to four by thirteen, x equal to four by thirteen, दो को वैल्यू आ गया। नहीं समझ में आया होगा तो अगेन आप लोग कमेंट बॉक्स जो है पार्थ कैरियर क्लासेज का, पार्थ कैरियर क्लासेज का व्हाट्सएप नंबर है seven zero six four two six seven five seven zero, उस पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा आप लोग को मैसेज का जवाब देने के लिए, क्योंकि जो भी क्वेश्चन है मेरा ऑनलाइन क्लासेज सारा फ्री है और ओनली ऑफलाइन क्लासेज में कुछ चार्ज मैं लेता हूँ। ऑनलाइन क्लासेज फुल्ली फ्री है, जितनी मैं हो सकता है उतनी मैं कोई क्वेरी का जवाब देने का कोशिश करता हूँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते फिर अगेन मैं आप लोग को सामने ये डिस्कस कर रहा हूँ। ये क्वेश्चन बहुत प्यारा सा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखने में थोड़ा टफ लग रहा है मगर लॉजिक कितनी आसान है, इजी है, वो आप लोग देख सकते हैं। आप देखिए इसको सॉल्यूशन, इसको ऐसे लिख सकते हैं five x into five one plus five two in five के पावर टू इंटू फाइव के power minus x equal to one two five plus one. इसको आप ऐसे लिख सकते हैं फाइव एक्स सॉरी फाइव के पावर एक्स, फाइव के पावर एक्स इंटू फाइव के power one plus twenty five upon one upon five के पावर एक्स। जनरली होता क्या है, पावर में जब x equal to minus one रहेगा तो इसको आप लिख दीजिएगा वन अपॉन एक्स, या मान लीजिए y के पावर में वन रहेगा, माइनस वन रहेगा तो इसको लिख सकते हैं y अपॉन वन। ये कंसेप्ट है, इसको ऐसे लिख सकते हैं। ये हो गया आपको वन टू सिक्स जोड़ दीजिएगा। तो माना कि माना कि फाइव के पावर एक्स को आप लोग y मान लीजिए, तो इसको आप ऐसे करिएगा, फाइव, फाइव के पावर वन रहेगा तो क्या होगा, वैल्यू फाइव ही होगा। तो फाइव के पावर वन मीन्स फाइव के पावर वन मीन्स पाँच को एक बार गुना करते हैं तो फाइव ही होगा। और इसके बाद बता रहा हूँ आपको, ये हो गया आपको five y plus twenty five upon y equal to one two six, क्योंकि इसका भी आपको माने हैं y, तो इसको हो जाएगा इस तरह के होगा five y square plus twenty five upon y equal to one two six. ये हो जाएगा five y square plus twenty five equal to one two six y equal to five y square minus one two six y plus twenty five equal to zero. ये हुआ। इसके बाद आपको अगेन देखिए यहाँ रफ करते हैं, रफ किए तो 25 को 5 से गुना करेंगे तो 125 होगा, 125 हुआ। इसके बाद आपको हम बता रहे हैं 25 को जब 5 से गुना करें 125 होगा, 5 हुआ, 5 हुआ, 5 इंटू वन। तो अभी आपको सॉरी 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 125 को एलसीएम करते हैं 5 से 25, 5 इक्वल टू फाइव। तो इसको क्या आप ऐसे लिख सकते हो, फाइव वाई स्क्वायर माइनस एक सौ पच्चीस वाई, एक सौ पच्चीस वाई माइनस वाई प्लस पच्चीस इक्वल टू ज़ीरो, क्योंकि और अगेन इसको एलसीएम आप ऐसे करोगे फाइव इंटू वन, तो one two five equal to हो जाएगा five into five into five into one. तो देखो पाँच पाँच पच्चीस पच्चीस पच पंचे एक सौ पच्चीस, और इसको एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और मान के माइनस एक सौ पच्चीस y minus y equal to एक सौ छब्बीस हो जाएगा, और अपना एक सौ छब्बीस करना है तो इसको अब हम कॉमन लेते हैं। आपको आया है five y square minus one two five y minus y plus twenty five equal to zero हुआ। इसको अब जब हम कॉमन लेते हैं तो क्या होगा, फाइव और वाई को कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ हो जाएगा वाई माइनस ट्वेंटी फाइव और यहाँ माइनस वन ले लेते हैं common, y minus twenty five equal to zero हो जाएगा। इसके बाद आप बता रहे हैं ये दोनों कॉमन है, आपको दिख रहा होगा ये दोनों कॉमन है, तो हो जाएगा y minus twenty five और हो गया फाइव वाई माइनस वन, तो इक्वल टू ज़ीरो हो गया। ये इक्वल टू ज़ीरो हो गया, ये इक्वल टू ज़ीरो हो गया। तो इसको ऐसे आप लिख सकते हो y equal to sorry y minus twenty five equal to zero और five y minus one equal to zero, y equal to twenty five और फाइव वाई इक्वल टू वन। तो इसके बाद y equal to one upon five और y equal to twenty five. अपने पास जो वैल्यू आया है ये दोनों y का दो वैल्यू आया और एज्यूम क्या किए थे सो देखिए <coughs> सॉरी फाइव एक्स पहले माने थे कि फाइव के power x equal to y हो गया और तब फाइव एक्स के वाई के वैल्यू कितना है ट्वेंटी फाइव है, तो फाइव एक्स इक्वल टू फाइव के पावर टू। जब दोनों का बेस सेम होगा तो पावर इक्वल टू टू हो जाएगा। ये मान के चलिए एक्स इक्वल टू टू हो जाएगा, ये हो गया। और दूसरा आपको बता रहे हैं again five x equal to y and five के power x equal to one upon five हो गया। इसको फाइव एक्स, इसको आप ऐसे माइनस वन लिख सकते हैं, x equal to minus one होगा। यहाँ जो समझने के लिए मेन कंसेप्ट क्या है सो देखिए, जैसे फाइव फाइव एक्स इक्वल टू मान के चलो फाइव टू हुआ, समझे। जब ये वैल्यू ये वैल्यू सेम होगा, सेम रहता है, मीन सेम रहेगा, तब जो इसकी जो पावर है पावर इक्वल टू अदर दूसरा ये पावर हो जाता है, समझे। यहाँ यही कंसेप्ट यूज किया है। दूसरा कंसेप्ट यूज किया, मान लीजिए वन अपॉन फाइव है तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं फाइव के पावर माइनस वन। जब रिवर्स होगा इसका मतलब मान के चलो अगर फाइव को रिवर्स में लिखना है तो इक्वल टू वन फाइव के पावर माइनस वन लिख सकते हैं। ये हुआ इसका रिवर्स हुआ। इस तरह से ये क्वेश्चन का कंसेप्ट यूज किया है। अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन दिया हुआ फाइव के power x plus one plus five के power two minus x equal to five q plus one. ये हम आपको सॉल्व किए, पहले फाइव के इससे मल्टीप्लाई किए, फिर फाइव के वन से मल्टीप्लाई किए, इस फिर फाइव के टू के पावर से मल्टीप्लाई, फाइव के माइनस वन, इस तरह से हुआ। फाइव एक्स को हम क्या मान लेते हैं, वाई मान लेते हैं, और इस तरह से हम इसको सॉल्व करते हैं। फिर इसको फैक्टर मेथड के द्वारा हम y का वैल्यू दोनों जो फैक्टर मेथड के द्वारा जो दो वैल्यू है वो निकल गया। और जो पहले हम माने थे five x equal to y, five x equal to y माने थे, इसको फाइव एक्स इसके बाद हम जो y का वैल्यू पहले पच्चीस पे निकाले हैं और y का वैल्यू वन अपॉन फाइव पे, इस तरह से दो वैल्यू निकला है।
और चलिए इसके बाद दो क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन है, मतलब मैं दूसरा वीडियो में बनाऊंगा। द्विघात समीकरण है जो five x square minus six x minus two equal to zero को पूर्ण वर्ग ब-, पूर्ण वर्ग बनाकर मूल ज्ञात करें, इसकी ये क्वेश्चन है। उसका हमें डेरिवेशन प्लस क्वेश्चन अगेन मैं दूसरा वीडियो में आप लोग को अपलोड कर, कर दूंगा। तो क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, अप्रॉक्स में जब एडिट करूंगा तो मुझे लग रहा है कि वन आवर का वीडियो हो जाएगा। मेरा टारगेट ही था इस बार लंबा लंबा वीडियो बनाने का, क्योंकि जब आप क्वेश्चन बनाने के लिए बैठे तो मिनिमम चार पाँच क्वेश्चन हो, तो पाँच क्वेश्चन मेरा टारगेट था, मैं पाँच क्वेश्चन तक तो कर दिया हूँ वीडियो। और पाँच क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, ये अप्रॉक्स में फोर पॉइंट वन जो है वो कवर हो गया है आपको। तो चलिए फोर पॉइंट एक और वीडियो बनेगा फोर पॉइंट वन का, और इसके बाद हम लोग शिफ्ट कर जाएंगे फोर पॉइंट टू का। देखते हैं लेक्चर दो होगा कि तीन होगा कि चार होगा, इस तरह से। और फोर पॉइंट फोर में, फोर पॉइंट थ्री में आपको बताते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन आपको मैं लूँगा, और ये प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है, तो उसके बाद देखते हैं। चलिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं। और जो भी क्वेरी आप लोग को होगा, आप लोग जानते ही है, जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है seven zero six four two six seven five seven zero. आप लोग प्लीज़ पार्थ करियर क्लासेस को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में ये टॉप के इंस्टीट्यूट हो जाएगा। चलिए धन्यवाद एंड बाय।